है स्टिशागर में लास्amt वीडिओ में देखा था त्रेंट इन hybrid को सब्सक्राइब कैसे करते हैं तो आज हम लोग देखेंगे eez ऐसे काःब को डिकलेर कैसे करते हैं किसे करते हैं और उसके अलिमेंस को एक्सस कैसे का सकाक थे टो lectures we will discuss three things declaration of array second initialization of array and accessing the elements of an array so these three things we will discuss करेंगे तो सबसे पहले one by one discuss करते हैं declaration क्या होता है केवल मैं syntax use करूंगा और example के साथ discuss करता चलूंगा declaration of array so what is the meaning of declaration जैसे हम कोई variable declare करते हैं बिल्कुल वैसे हमें array भी declare करना पड़ेगा variable क्यों declare करते हैं ताकि हम compiler को बता सकें कि ओके इस नाम का variable है तो उसके लिए आप memory location allocate करके रिखिए similarly declare array को भी जब declare करते हैं तो compiler को हम एक message देते हैं compiler को बताते हैं कि ओके इस नाम का array है इसके लिए memory में हमारे लिए जगा fix कर लीजिए allocate कर दीजिए तो अभी हमने last video lecture में देखा था एक example salary का उसको हमारा आम से उसको मैंने declare किया था actually वो जो syntax लिखा था salary 1000 and floating type it was a declaration तो उसको हम जनलाइज करते हैं syntax क्या हो जाता है किसी भी आरे को declare करने का डेटा टाइप कि एरे नीम कि एंड कि साइज तीन बाते एंड सेमिकॉल किसी भी आरे को declare करने में हमको तीन चीजों को specify करना पड़ेगा किस तरीके के एलिमेंट उस एरे में जाने वाले हैं चुकि होमोजीनिस होता है तो सारे या तो फ्लोट होंगे इंटीजर होंगे क्या होंगे एक सट्राव सो डेटा टाइप बताना पड़ेगा एरे का नाम जो की एक यूजर डिफाइंड नेम है टाइप ऑफ एलिमेंट्स टूबी इस्टोरड इंदा आरे में जिस तरीके के अलिमेंट्स एस्टोर करने हैं उनका टाइप क्या है इसाय उसयो डिफाइंड नेम यह यूजर डिफाइंड नेम है given to the array को कोई भी user defined name हम दे सकते हैं बस identifier के rules को follow करना चाहिए this is the array name and size specifies the number of elements in the array में कितने number of elements maximum हमें store कर सकते हैं यह size वो बताता है okay so now let's take an example अब जैसे मैंने employee का example लिया था मान लीजिए हम multiple employees की ids id number store करना चाहते हैं तो हम क्या कर सकते हैं हम ले सकते int चुकि id number normally integer values होगी one two three four like that so integer and employee id id और मान लीजिए हम दस employees का रखना चाहते हैं तो क्या हो गया int integer टाइप की values होगी array का नाम क्या हो गया employee id and कितनी हम employees के corresponding id store करना चाहते हैं maximum 10 तो 10 अलग अप्लॉई की हम id से रमे store कर सकते हैं जैसे ही मैं यह declaration करता हूँ आपको याद होगा कोई भी variable मैं declare करता हूँ तो तुरंत एक memory उसके लिए allocate हो जाती compiler एक memory fix कर देता है memory main memory के अंदर location slot fix कर देता है कि यह location जो है इस variable के लिए similarly जैसे ही मैं यह declaration करता हूँ तुरंत memory में दस locations एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नौद दस locations memory में allocate हो जाती है memory इसके आगे पीछे भी और memory हो सकती है लेकिन फिलाल दस memory किस id के लिए store होगे employee id के लिए store होगी अभी यह सारी memory locations हमारी blank है चुकि अभी हमने इनको वैल्यूज नहीं दिया कि भी किवल declare किया मार्क जलते हैं पहली location हमारी किस address से स्टार्ट हो रही है मार्क चलिए 100 से स्टार्ट हो रही है तो दूसरी चुकी इंटीजर दो बाइट लेता है टू बाइट ओके तो हर एक element दो दो बाइट लेगा तो 100 और 101 दो बाइट जो गई वह किसके लिए वह गई पहले के लिए देन उसके आगे दूसरा element 102 से दो दो बाइट का जम्प सो नेक्स्ट लोगेशन 104 106 108 110 112 114 116 118 लाइक दिस सो दस मेमरी लोकेशन 100 से स्टार्ट हो के लगातार 118 तक कंटीनिवस फैशन में जैसे कि मैंने बताया तो कंटीनिवस में मेरी लोकेशन ऊ clerk property होना थे हों दसो लोकेशन हमारे लिए में मेरी दिन स्लाट में लगातार इलोकेट कर ददे किसके लिए ई आडी नाम का एड डिसे का नाम हो गया हमारा एड़रे करसकते हैं इसको अमने सकते एड 0 इसको मैं लिख सकता हूँ, इस location का नाम दे सकता हूँ, EID 1, this is EID 2, and similarly, this is EID 9, हमेशा याद रखिए, यह जो brackets के इंदर मैं लिख रहा हूँ, 0, 1, 2, up to 9, these are called indices, index, these are called indices, 1, 2, and similarly, 9, these are called indices, indices, so array के हर एक element को हम उसके index से identify करते हैं, index से पहचानते हैं, पहला location है, तो EID 0, दूसरा location है EID 1, और हमेशा यह sequence में होगा, 0, 1, 2, to 9, 0 से start होगा, और maximum तक जाएगा, okay, so this is what called the declaration of array, जो की compiler को बताता है, कि किस तरीके का array है, कौन किस type के element उसमें store होना, उसका नाम क्या है, और maximum कितनी values हमें store कर सकते हैं, जैसे ही compiler यह declaration देखता है, तुरण 10, अगर 10 size है, 10 memory allocate कर देगा, 10 के लिए, okay, so हम लोगों ने array declare तो कर दिया, उसके लिए elements के लिए हम लेन मेरी में slot भी fix कर लिए, अब हमें क्या करना है, उन slots में values assign करनी है, assigning values to the elements of the array, उन slots में value एक-एक store करनी है, this is called initialization of array, मतलब value देना, elements को first time, now तीन तरीके हैं, C में, programming में, आप तीन तरीके से initialize कर सकते हैं array को, एक तो उसी समय जिस समय उसको declare किया गया, along with the declaration, at the time of declaration, दूसरा individual elements को अलग-अलग दे सकते हैं, और तीसरा loop का use करके दे सकते हैं, तो हम एके करके तीनों तरीके देखते हैं, कैसे होगा, तो मान की चलते हैं, array को हमने declare कर रखा है, अब मैं छोटा सा array लेता हूं, array A, पांस साइस का, बहुत बड़ा array नहीं लेता हूं, छोटा सा array लेता हूं, पांच elements का array है, नाम A है उस array का, और उसमें किस type की values हैं, integer type की values हैं, जैसे ही ये declare होगा, तो obviously, 5 slots, allocate हो चुके होगे मेरी में, मान चलते हैं, पहला, A0 जो है, वो 100 पर address पर है, A1, 102 पर चला जाएगा, automatically, A2, 103 पर चला जाएगा, A4, 100, sorry, 104 पर चला जाएगा, दो-दो का जंप लेगा, and A5, A3, A4, 106 and 108, so A0, A1, A2, A3 and A4, और किस-किस location पर होंगे, मान लिए 100 से चालू हो रहा है, तो 100, दो-दो का जंप, 102, 104, 100 से 100, so यह declaration हुआ, अभी array यह empty है, इसमें कोई भी value नहीं है, this is the name of the array, A, ओके, अब हम देखते हैं, एक-एक तरीके से कि कैसे इसमें elements से store होंगे, so along with declaration, जो मैंने declare किया था, उसके साथ ही मैं यह चीज़ दे दूँगा, A5, एक तरीका यह है, कि declare भी कर रहा हूँ, और साथ मैं उसको brackets में, values जो भी मैं देना चाहता हूँ, 13265, तो हमने values के assign करी, 13265, किसमें, array A में, जो 5 size का है, तो 1 automatically कहां चला जाएगा, पहली location पर, 3 कहां चला जाएगा, दूसरी location पर, 2 कहां चला जाएगा, तीसरी location पर, 6 कहां चला जाएगा, चौथी location पर, 5 कहां चला जाएगा, 5 भी location पर, जिस order में मैंने दिया, उसी order में, automatically value, assignment in पहला तरीगा है कि declaration के साथ ही साथ मैंने नहीं ब्रेकट में तरीगा इंडिविज का दे तो ये टो अहले टाइम अब ब्लिएशन है जैसे ही मैंने वाजम है नो लेकिन अगर मान ही जो मेंने डिकलेयर सेपरेटली किया हुआ है तो अगें फिर से देखते हैं एयरे हमारा खाली होगा भी A0 A1 A2 A3 and A4 और अगें लोकेशन वही मार्ण चलिए 100, 102, 104, 106, 108 अब इंडिविज्वल इलिमेंट को पहला इलिमेंट क्या है A0 दूसरा इलिमेंट क्या है A1, A2, A3, A1 इंडिविज्वल इलिमेंट को अगर हमें value देनी है तो A0 जैसे हम एक variable में value देते हैं बिलकुल उसी तरीके यहां भी देंगे A0 में क्या value देनी है? माल लिजे 1 A1 में क्या value देनी है? माल लिजे 3 A2 में क्या value देनी है? माल लिजे 2 A3 में क्या value देनी है? माल लिजे 6 And A4 में क्या value देनी है? माल लिजे 5 तो जो काम मैंने यहां पर initialization declaration के साथ किया था 1, 3, 2, 6, 5 सेम काम मैं कर रहा हूं लेकिन एक-एक element को अलग-अलग value दे रहा हूं पहले a0 में 1 दिया तो यहां 1 store हो जाएगा a1 में 3 दिया तो a1 में यहां पर 3 store हो जाएगा a2 में 2 दिया तो यहां पर 2 a3 में 6 तो a3 में आपे 6 a4 में 5 तो a4 में आपे 5 तो यह तरीका individual elements को अलग-अलग हम use करके उसमें value assign कर सकते हैं तो एक तरीका यह हो गया और तीसरा तरीका है हमारा loop, looping का method looping का method normally हम उस situation में use करते हैं जब हमें values user से लेनी है तो मान की चलिए, जैसे मान लिजए कि हमें user से value देनी है यह 5 value जो मैं यहाँ पर 1,3,2,6,5 assign मैं कर रहा हूँ यह user करना है, user से माँगू यह values तो मैं क्या करूँगा, simply एक loop चलाओंगा चुकि 5 element है, इस area के अंदर तो loop कितने बार चलेगा, हर element के पास value देनी है तो loop कितने बार चलेगा, पांच बार so for i is equal to 0, i less than equal to 4, i plus plus अब यहाँ देखिएगा, मैंने i की value 0 से क्यों चलाइए क्योंकि हमें index 0 से चलना और कहां तक जाना है, 4 तक तो 0 से लेके 4 तक जाएंगे, और i की value के एक बार increment कर रहा हूं, ठीक है, हर बार अब area में इसको अब याद भी कर सकते हैं, कि area में अगर इस तरीके से value assign करनी है, beginning element से लेके end element तक, तो सीधा-सीधा beginning index से लेके end index, beginning index है 0, lower bound and this is upper bound, so this is lower, this is also called lower bound and this is called upper bound, lower index and upper index, okay, lower bound और upper bound से लेके 0 से लेके array हमको loop चलाना पड़े गा, for i is equal to 0 से लेके 4 तक, और अब क्या करना पड़ेगी, user से एक-एक value मागनी पड़ेगी, okay, so scanf, चूकि integer values user को दे नहीं को कि आरे में integer value store नहीं है, तो percent d and ampersand a of i, so आपको पता है कि users कोई भी value मांगनी होती है, तो हम scanf function use करते है, read करने के लिए value, और scanf जब करेंगे तो scanf में value कहां पे store होगी, a of i पे, a of i में मतलब जब i की value यहां loop में पहली बार cycle में 0 रहेगी तो a 0 में value जाएगी, जब 1 रहेगी, a1 में जाएगी, 2 रहेगी, a2 में जाएगी, a3 में जाएगी, जब 4 हो जाएगी तो a4 में जाएगी, तो कि आपको मालूम है कि i की value हर बार बढ़ती जा रही है, तो जैसे जाएगी user जो भी enter करेगा, वो value उसमें array में जाती रहेगी, तो अगर मैं फिर से इस array को लूँ, this is a0, this is a1, this is a2, this is a3, and this is a4, right, तो क्या होगा, जब i की value 0 रहेगी, when i is equal to 0, उस case में, ai क्या हो जाएगा, a0, तो कि i की value 0 है, तो पहली value माली यूजर ने input की 1, पहली location चलाएगी, जब i की value हुई 1, तो scanf में यहां क्या हो जाएगा, i की value 1 हो जाएगी, तो a1, तो जो भी user input करेगा, वो किसमें चला जाएगा, a1 में मान की चली, user ने 3 input किया, similarly i की value हुई 2, तो यहां ai क्या हो जाएगा, a2, read होगी, जो भी value user input करेगा, मान के लिए 2 input करता था, यहां चला गया, then i is equal to 3, this will become a3, okay, so 3 में जो भी input किया, a3 में, चला गया, i is equal to 4, ai की value क्या हो जाएगी, a4, क्या आई की value हर बार loop में एक एक increment होगी, यह आपको पता है, so इस तरह हम loop चला कर भी, इस तरह हम loop चला कर भी, array को initialize कर सकते हैं, एक एक करके, जब भी यह movement user से हमें value देनी होती हैं, तो हम looping का प्रियोग करते हैं, so these were 3 methods, declaration के साथ-साथ initialization, अलग-अलग elements को एक एक करके value देना, और जब भी user से normally हम लेते हैं, values, तो हम इस तरह loop चला कर भी array की value को store कर सकते हैं, right, so, अब हम लोग देखते हैं कि individual, यहाँ तक हमने देख लिया कि array को declare किया, उसमें एक values भी assign कर दी, मान के चल रहा हैं कि array हमारा है निशलाई जो सो कहा है, array में values हैं, हर एक element के पास कुछ ना कुछ value है, अब हम देखते हैं कि array की values को access कैसे करेंगे, so, access करने का मतलब होता है, accessing the values means, उसकी value को read करना, जो भी जैसे मान लीजे मैं कहता हूँ कि, a0 में क्या value है, value 1 है, इस value को अगर मैं use करना चाहूँ, इस value को मैं use करना चाहूँ, इस value को मैं use करना चाहूँ, यानि इसको कहीं न कहीं अपने प्रोग्राम में इस values का प्रयोग करना है, सो ऐसे स्वेक्शन को बोलते हैं Blazola एक्सेसश करने का तरीके हमारा क्या है इक है इसे का नाम और इंडेक सिंटेक्स किया है अमारा न है एट अधिने इंडेक्स तोके तो जब भी मैं एरे का नाम लिखूंगा इंडेक्स लिखूंगा सपोज मैं लिखता हूं कि ए और इंडेक्स लिखता हूं 2 इसका मतलब किस वैल्यू किस एलिमेंट की बात कर रहे हैं इसवाले की a2, so index 2 है, और array का नाम है, array a के index 2 पर, यानि array a का index 2 क्या है, ये, ओके, so इस element की हम बात कर रहे है, राइट, अब हम इस value को access कर लिए, इसमें अगर हमको कोई भी इसकी value को किसी और जगा assign करना है, किसी variable x में, suppose, integer मैंने ले रखा है, x, और इस variable x में मैंने a2 store किया, तो यानि जो भी a2 में value थी, यानि 2, या value किस में store हो जाएगी, x में, यानि x की value क्या हो जाएगी, 2, इसी तरह मैं कोई variable लेता हूँ, मानक चलिए y, y, एक variable लेता हूँ, और मैं लिखता हूँ y के अंदर a4, यानि a4 में जो भी value है, a4 में कौन सी value है, 5, ये value किस में assign हो जाएगी, y, तो किसी भी प्रोग्राम में अगर हमको किसी particular element की, किसी particular location, किसी particular index के element को access करना है, तो हम उसको अराम से access कर सकते हैं, किसी भी manipulation में, अगर मैं लिख लेता हूँ, y is equal to a0 plus a1, तो यानि a0 में value कौन सी है, 1, वो यहाँ पर आ जाएगी, a1 में value कौन सी है, 3, 1 प्लस 3 कितना हुआ, 4, so y में में रख्या हो जाएगा, 4, so in this way we can access the individual values of the array, एक तो तरीका ये हुआ, लेकिन अक्सर हमें क्या होता है, पूरा-पूरा array डिस्प्ले कराना होता है, so, ऐसी situation में हम क्या करते हैं, again, using loop, हम loop का प्रियोग कर लेते हैं, और again तरीका वही है, loop का जब भी प्रियोग करेंगे, तो lower bound से लेके अमूमन, upper bound, तो कोई rule नहीं है, लेकिन अमूमन, सारे array की element की print करानी है, सारे element को access करना है, print display कराना है, तो 0 index से लेकर 4 index तक हर element के पास जाना होगा, उसकी value को display कराना होगा, so, जैसे हमने scanf में लगाया था, बिल्कुल वैसे ही लगाएंगे, और index i की value कहाँ चलेगी, lower bound से लेकर, i की value कहाँ तक जाएगी, upper bound 4 था, lower bound से लेकर upper bound था, and i plus, plus, और scanf की जगा बस हमां रख्या हो जाएगा, printf statement जाएगी, चुकि हमें values को display करना है, so, percent d and a of i, and percent sign यहाँ नहीं लगाएगा, जैसा कि scanf में लगा था, केवल a of i, 1 होगी, increment होने के बाद, तो यानि a1, a1 में जो भी value 3 है, वो display हो जाएगी, 2 होगी, a2 में जो भी value 3 होगी, तो a3 में जो भी value 4 होगी, तो a4 में जो भी value हो, वो display हो जाएगी, और ये, जो looping है, ये अक्सर प्रियोग में आते हैं, जब भी हमको पूरे area को display करना है, जगा जगा जगा, so, loop का जो use है, reading और writing की display करने के लिए area के elements को, ये आपका program में जगा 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 पर use होगा, so, just remember it, okay, so, I hope, कि आपका array में, array का declaration कैसे करते हैं, उसमें values कैसे देते हैं, उसको initialize कैसे करते हैं, सारे method आपको समझ में आगे होगे, और साथ में अगर individual values को access use करना है, अपने program में तो कैसे करेंगे, वो हमने देखा, अगर पूरे पूरे area को normally display करना है, तो loops का प्रयोग करके हम कैसे कर सकते हैं, ये हमने देखा, ये आपको clear होगा, okay,